दिल्ली हाईकोर्ट ने swati maliwal से कथित मारपीट मामले में जमानत मांगने वाली दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के करीबी bibhav kumar की याचिका पर सुनवाई 8 जुलाई तक के लिए स्थगित कर दी है। bibhav kumar पर 13 मई को मुख्यमंत्री के आधिकारिक आवास पर आम आदमी पार्टी की राज्यसभा सांसद swati maliwal से मारपीट करने का आरोप है। बता दें कि जस्टिस अनूप कुमार मेंदीरत्ता की बेंच ने कहा कि वो bibhav kumar की गिरफ्तारी और रिमांड को चुनौती देने वाली याचिका की स्थिरता पर आदेश का इंतजार करना चाहेंगे। अदालत ने कहा, चूंकि आज bibhav kumar की गिरफ्तारी और रिमांड को चुनौती देने वाली याचिका का फैसला आना है तो हमें उसका इंतजार करना चाहिए। मुझे स्थिरता के बारे में कोई संदेह नहीं है क्योंकि आदेश आज सुनाए जाना है क्योंकि आदेश आज सुनाया जाना है। गौरतलब है कि आम आदमी पार्टी की राज्यसभा सदस्य swati maliwal ने आरोप लगाया था कि आप प्रमुख अरविंद केजरीवाल के करीबी bibhav kumar ने 13 मई को मुख्यमंत्री आवास पर उनके साथ मारपीट की थी। swati maliwal ने इसी संबंध में सिविल लाइंस थाने में एफआईआर दर्ज कराई थी। आपकी राज्यसभा सांसद द्वारा दर्ज की गई एफआईआर के सिलसिले में bibhav kumar को दिल्ली पुलिस ने 18 मई को गिरफ्तार किया था। दिल्ली की तीस हजारी कोर्ट के मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट गौरव गोयल की अदालत ने इस मामले में bibhav kumar की न्यायिक हिरासत शनिवार को 6 जुलाई तक बढ़ा दिया था। पुलिस ने बिभव को 18 मई को गिरफ्तार किया था। बता दें कि मजिस्ट्रेट अदालत ने उसी दिन उन्हें 5 दिन की पुलिस हिरासत में भेज दिया था। साथ ही अदालत ने कहा था कि गिरफ्तारी के कारण उनकी अग्रिम जमानत अर्जी का कोई मतलब नहीं रह जाता। इसके बाद 24 मई को उन्हें 4 दिन की न्यायिक हिरासत में भेजा गया था। इसके बाद उन्हें फिर से 3 दिन की पुलिस हिरासत में भेज दिया गया। bibhav kumar के खिलाफ 16 मई को दर्ज की गई एफआईआर में आपराधिक धमकी देना, महिला को निर्वस्त्र करने के इरादे से हमला या आपराधिक बल प्रयोग तथा गैर इरादतन हत्या का प्रयास करने से संबंधित धाराएं शामिल की गई हैं।